इजराइल हमास जंग के बीच सीरिया की राजधानी दमिश्क में सोमवार को एयरस्ट्राइक हुई। यह हमला ईरान की एम्बेसी के कॉम्प्लेक्स में हुआ, जिसमें सात लोगों की मौत हो गई। वहीं खबरों की माने तो ईरान ने दावा किया है कि इजराइल ने अपने एफ थर्टी फाइव लड़ाकू विमानों से हमलों को अंजाम दिया। इजराइल ने अब तक इस हमले की ज़िम्मेदारी नहीं ली है। हालाँकि दो इजरायली अधिकारियों के हवाले से ईरान के दावे की पुष्टि की गई है। हमले में ईरान की कुद्स फोर्स के दो टॉप कमांडर और पाँच अन्य अधिकारियों की मौत हो गई। इसमें सीरिया में ईरान के सबसे सीनियर अधिकारी मोहम्मद रेजा जाहिदी और उनके डिप्टी कमांडर मोहम्मद हज रहीमी शामिल हैं।